आज डोरी पाइपिंग लगाने की एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको देख करके आप भी कहेंगे कि हाँ डोरी पाइपिंग बिल्कुल आसान होती है। सबसे पहले आपको डेढ़ इंची उरेब कपड़ा कटिंग करना है और उसको इस तरह से क्रॉस जोड़ना है, ठीक है। उरेब कैसे काटना होता है, डेढ़ इंच क्या होता है, ये सब कुछ मैंने आपको पहले बता रखे हैं, तो आप उन वीडियोस को जा करके देख सकते हो जिसमें डोरी पाइपिंग के अलग अलग दस बारह तरीके के टिप्स मैंने दिए हैं। ये ध्यान रखना सबसे इंपॉर्टेंट है कि इसको तिरछा जोड़ना होता है, जिससे जब पाइपिंग बनती है तो ज्वाइंट एक दूसरे से टकराते नहीं हैं और ज्वाइंट के पास पाइपिंग मोटा नहीं होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स है जिसको आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। तो हमेशा इसी प्रकार से जोड़ें। जोड़ने के बाद ये जो इसका ज्वाइंट है, दोनों कपड़ों को कपड़ों की साइड पलटा दें, मतलब एक क्रीज लगा देना है। किस तरह से, ये इस प्रकार से। बहुत ही सिंपल वे है, आपको ध्यान रखना है। अब एक डोरी लेंगे और उस डोरी को इस कपड़े पर फंसाना है, ठीक। ये उल्टी साइड है, उल्टी साइड का ध्यान रखना, ज्वाइंट जिधर दिख रहा है वो उल्टी साइड है, ज्वाइंट जिधर नहीं दिख रहा वो सीधी साइड होती है। अब हम डोरी लेंगे। डोरी जितना पतला से पतला हो सके आपको यूज़ करना चाहिए। ये आपको थ्रेड हाउस पर मिल जाएगा आराम से, वहाँ से परचेस कर सकते हैं। इतने दूरी पर डोरी को रखना है, इस तरह से फंसाना है। किधर फंसाएंगे, अपने लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है। और ये इस तरह से फंसाएंगे जब, तो प्लेजर के अंदर डोरी होनी चाहिए, प्लेजर के अंदर ही सुई होनी चाहिए, डोरी लेफ्ट साइड होनी चाहिए, सुई राइट साइड होनी चाहिए। और उसके बाद आप इस प्रकार से इसमें सिलाई चलाएंगे। इसके लिए प्लेजर की एक छोटी सी सेटिंग करनी होती है, वो मैंने ऑलरेडी बता रखा है, तो Dilip tailors and boutique YouTube channel पर जाकर के देख सकते हो, जो कि हमारा ऑफिशियली मेन चैनल है, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से आप डोरी पाइपिंग को कंप्लीट लगाएंगे, मतलब कोई डोरी को आपको अटैच करना है कपड़े पर। तो ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। लेकिन इसमें गलती क्या हो जाती है, कभी-कभी सिलाई डोरी के ऊपर चढ़ा डालते हैं लोग, तो ऐसा करोगे तो आप प्रॉब्लम में पड़ोगे। हमेशा ध्यान रखना कि कभी भी आपकी जो सिलाई है वो डोरी के ऊपर नहीं चढ़नी चाहिए। मतलब आपको इस तरह से डोरी को लगाना है, इस तरह से सिलाई चलाना है कि बाद में अगर आप डोरी को खींचना भी चाहें तो वो डोरी आसानी से बाहर निकल जाए। और ये चीज़ बिल्कुल पॉसिबल है, जब आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा। देखो, कोई भी जो चीज़ है ना वो एकदम आसान दिखने में ज़रूर लगती है, लेकिन जब करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमको समझ में आती हैं। इसीलिए आप खुद से जब प्रैक्टिस करेंगे, खुद से बनाएंगे तो आपको ज़्यादा अनुभव होगा। किसी भी ब्लाउज़ पर या सूट पर आपको लगाना है तो पहले इस तरह से मार्किंग कर लेना गले का। इससे होगा क्या, आपका जो पट्टी है सामने का हुक्का पट्टी, वो कभी भी छोटा बड़ा नहीं होता, ठीक है। ये देखो एकदम एक्यूरेट मार्किंग और बड़ा छोटा नहीं होना चाहिए। अब क्या करेंगे, इन पीसेस को हम शोल्डर से ज्वाइन कर देंगे। ये हमारा नेक पोर्शन है, देखो नेक पे हम एक हल्का सा शेप दे देते हैं, गोल गला कटा हुआ था, इसको इस तरह से राउंड पान शेप कर देते हैं, ठीक है। ये ऐसा, इससे पाइपिंग और अट्रैक्टिव लगेगा, गला और शानदार दिखेगा। ये इस टाइप से जब ओपन हो जाएगा तब आपको क्या करना है, ये देखो ये इतना हमने यहाँ से काट के निकाला, गोल से पान में कैसे कन्वर्ट करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। शोल्डर से ज्वाइंट कर देंगे, फ्रंट पल्ला और बैक पल्ला दोनों को, ये इस टाइप से रख करके आराम से जैसे शोल्डर जोड़ते हैं वैसे ही जोड़ लेना। डबल मजबूत सिलाई आप यहाँ पर दे सकते हैं शोल्डर के ज्वाइंट पर। और उसके बाद हम लोग समझेंगे कि आखिर किसी भी ब्लाउज़ में या किसी भी नेक पोर्शन पर किस तरह से पाइपिंग को फिट किया जाता है और क्या-क्या सावधानी रखी जाती है। इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना, स्किप करोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपसे मिस हो सकती हैं। ठीक है, ये इस प्रकार से हमने शोल्डर पर कंप्लीट ज्वाइंट दे दिया, डबल सिलाई दे दिया। अब यहाँ पर हम इसको इस तरह से ओपन करेंगे। देखो ये आर्मोल की साइड है, इधर तो हमको पाइपिंग लगाना नहीं है। जो गले की साइड है उधर हमको पाइपिंग लगाना रहेगा। आर्मोल की साइड तो आस्तीन की फिटिंग होनी है। तो गले की साइड में जैसे यहाँ पर देखना, ये इस तरफ से यहाँ पर हमको पाइपिंग को चढ़ाना है। तो ये जो आपकी dori piping है ना, ये हमेशा सीधी तरफ से चढ़ती है। ये ऐसे कपड़ा भी सीधा, पाइपिंग भी सीधा, लेकिन डोरी हमारे लेफ्ट साइड है। ठीक है, जो डोरी वाला हिस्सा है वो लेफ्ट साइड हमने रखा और उसके बाद इसको फिट करते जाना। वही प्रोसेस रहेगा, डोरी के जस्ट राइट साइड से आपकी सिलाई चलेगी और सुई भी और आपका डोरी भी दोनों प्लेजर के अंदर होने चाहिए। इसके लिए प्लेजर को हल्का सा तिरछा करना पड़ता है। वो कैसे करना है वो मैंने ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोज़ में बता रखा है। एक पेचकस से सहारे उसको किया जाता है। ध्यान ये रखना कि हल्का सा गोलाई के पास, हल्का सा शोल्डर के पास इसको खींचना होता है, एकदम हल्का, कोई बहुत ज़्यादा खींचने की ज़रूरत नहीं कि आपको वहाँ पर शलवट दिखने लगे। ठीक है, अब जैसे पान गले पर लगा रहे हो तो एक नई चीज़ और बता रहा हूँ आपको। यहाँ पर घुमाने में अगर तकलीफ होता है ना तो इसको कट कर दो, थोड़ा एक्स्ट्रा रखें इस तरह से, और इसको ना इसी शेप में, जो पान का शेप घुमा हुआ है उसी शेप में आप इसको घुमाइए। ये देखिए इस टाइप से, और उसके बाद यहाँ तक ला के सेंटर पे ला करके रोक दीजिए। ये ऐसे देखो, अब हम यहाँ से क्या करेंगे, ये इस तरह से उठाएंगे और अंदर से देखो, इसको उठाने के बाद इसके अंदर से हम क्या करेंगे, ये वाली पाइपिंग को अटैच करेंगे। ध्यान से देखना कैसे होती है चीज़ें। ये ऐसे, ये देखो, बस यहाँ अटैच करना है, जो सेंटर पॉइंट है वहीं से ही, और उसके बाद इसको फिट करते चलना है कंटिन्यूसली। तो ये सेंटर पॉइंट पे थोड़ा सा आपको समय लग सकता है, बाकी काम आपका बहुत फिनिशिंग से होगा। आप इसको कंप्लीट होने के बाद देखिएगा, आप खुश हो जाएंगे कि इस तरह से भी dori piping लगाया जा सकता है। बीच से हमने काट दिया, काटने के बाद इस साइड का भी पूरा पूरा आपको फिट कर लेना। ध्यान वही रखना है कि हल्का सा गोलाई के पास, हल्का सा शोल्डर के ज्वाइंट के पास खींच के लगाना है, इससे पकड़ अच्छी आएगी। ये देखिए, और ये जब पाइपिंग आपका कंप्लीट लग जाएगा उसके बाद आपको सिर्फ इसको पलटाने का काम रहता है, यानी कि मोड़ने का काम रहता है। तो वो कैसे करना है वो भी बताऊंगा, थोड़ा सा वेट करो। देखो ये इस प्रकार से हमने इसको पूरा लगा लिया। गोलाई के पास जब हम आ रहे हैं तो वापस से थोड़ा सा खींच करके इसको फिट करेंगे। ये देखो, खींचने का मतलब डोरी को खींचना है, मतलब dori piping को एक हाथ से और दूसरे हाथ से पीछे की साइड खींचना है।
ताकि बीच में कहीं पर भी गैप ना बने, सलवट ना आए। अब ये जैसे ही आपकी पाइपिंग अटैच हो जाती है ब्लाउज पीस पर, उसके बाद देखना ये आपका क्या है, सेंटर का पॉइंट है। तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा कट लगाना है, देखो ये इस तरह से, ताकि आपको वहाँ पर घुमाते बन जाए आसानी से। अब क्या करेंगे, यहाँ से इसको अंदर फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इसको दो बार फोल्ड करेंगे, ये देखो, और यहीं से हम सिलाई कंटिन्यू करेंगे। ये इस तरह से फोल्ड कर लिए। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर सिलाई लॉक कर देंगे पहले, और उसके बाद इसको पूरा फोल्ड करते हुए हमें सिलाई करना है। फिनिशिंग का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, कहीं पर कम कहीं पर ज़्यादा फोल्ड नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ आपकी जो सिलाई है वो तिरछी मिर्छी नहीं चलनी चाहिए, क्योंकि ये पक्की सिलाई है, तुरपाई नहीं है। अगर आप चाहें यहाँ पर तुरपाई भी छोड़ सकते हैं, लेकिन वो ज़माना गया, लोग आजकल तुरपाई नहीं छोड़ते हैं, सीधा सिलाई लगाते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से आप इसको फोल्ड करते करते सिलाई लगाते चलेंगे, ये देखिए, ठीक है। इसको ऐसे मोड़ते जाओ, सिलाई लगाते जाओ, और उसके बाद देखना बाहर से किस प्रकार से ये पाइपिंग आएगा। अब यकीनन इसको देख करके खुश हो जाएंगे कि ऐसा भी पाइपिंग बन सकता है। ये आराम से, ये स्पेशली मैं किसके लिए बोल रहा हूँ कि ये जो हमने बीच से कट करके लगाया है उसके लिए। ये देखो, इसको अपने अपने हैंड पर फोल्ड करना है, और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर जब आप सिलाई लगाएंगे तो थोड़ा सा फिनिशिंग का ध्यान रखना, ये ऐसे घुमा देंगे, यहाँ पर सुई अंदर होनी चाहिए, घुमाएंगे यहाँ से, और इधर भी पूरा कंप्लीट फोल्ड कर देंगे, जैसे हमने एक साइड को किया वैसे ही इस साइड को भी। तो ये कंप्लीट फोल्ड करते चलेंगे। मैंने स्टेप बाय स्टेप आप लोग को ये प्रोसेस बनाया कि किस प्रकार से आपकी जो dori piping है वो बनती है। इसमें मैंने दो चीज़ें नहीं बताई, एक तो उरेब काटने के लिए और दूसरा डेढ़ इंची चौड़ा काटने के लिए, तो वो दोनों चीज़ें आपको करनी है। और इस प्रकार से आप बिल्कुल फिनिशिंग से dori piping को बना सकते हैं। तीसरी चीज़ मैंने नहीं बताई है मशीन की सेटिंग, कि किस प्रकार से मशीन की सेटिंग की जाती है dori piping बनाने के लिए। तो I hope उन चीज़ों को आप पहले से जानते होंगे, नहीं जानते तो दिलीप टेलर एंड बुटीक पर जाकर के सर्च करो और वहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। पाइपिंग रिलेटेड मैंने बहुत सारे अलग अलग टिप्स दिए हुए हैं, तो जाइए देखिए। और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये जो वीडियो है ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा होगा। और इस तरह की और मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाता हूँ कि किस प्रकार से जो है इसका फाइनल लुक आएगा, और उसको देख करके आप यकीनन बहुत ज़्यादा खुश होंगे। और अगर आपको गोल पाइपिंग देखना है, इनविजिबल पाइपिंग देखना है, और अलग-अलग तरह के जितने भी पाइपिंग्स बनते हैं अगर आपको देखना है, क्योंकि अलग-अलग शेप में पाइपिंग लगाने के तरीके डिफरेंट होते हैं, ठीक है। तो अगर उस टाइप के पाइपिंग मेथड्स को आपको देखना है तो आप नीचे कमेंट्स करो। और ये जो पाइपिंग है डोरी वाली, ये इसकी फिनिशिंग लगने के बाद इसका लुक किस प्रकार से आपको लग रहा है वो मुझे कमेंट्स में बताना। और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी ये हल्का सा इसको आप इसको खींच भी सकते हैं, ये देखिए इस टाइप से आप इसको खींच सकते हैं। खींचने से होगा क्या, आपका ये जो पाइपिंग है वो अगर कहीं पर भी उठा हुआ दिख रहा है तो ये बराबर बैठ जाएगा। यही मैंने बताया कि आप डोरी को खींच पाएँ बाद में, इस प्रकार से आपको पाइपिंग को सेट करना रहता है।
तो आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी और इसी तरीके से आपको बनाना रहेगा। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।